Hello everyone, welcome to my channel FOOD POCKET. Ganesh Chaturthi के अवसर पर पाँच मिनट में आज हम संदेश मोदक बनाएँगे गणपति भगवान के लिए। चले फिर बनाने चले।
Sandesh modak बनाने के लिए हमें पहले पनीर चाहिए। पनीर को आप ग्राइंडिंग करके फिर इस, देखिए इस फॉर्म में हो जाएगा, तब आप लोगे। मैं यहाँ पर 200 ग्राम पनीर की ग्राइंडिंग करके ली हूँ। ठीक है, अब हम इसको पैन में मिलाएँगे। ये देखिए हमने पैन में ले लिया है और इसे ना इसमें हम डालेंगे आधा कप कंडेंस मिल्क। चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है इसमें, क्योंकि ऐसे भी कंडेंस मिल्क में ना चीनी होता है। इसी स्टेज पे अच्छी तरह मिलाते हुए हम इसको अच्छी तरह चलाएँगे और थोड़ा सा ठीक होने पर हम इसको फिर उतार देंगे। इसी स्टेज पे अपना लगातार चलाइएगा। ये देखिए लगातार हमें चलानी है और स्लो पे रखनी है, बिल्कुल स्लो पे फ्लेम को रखनी है। थोड़ा सा कलर मिला रही हूँ। आपके पास रेड कलर या कुछ भी हो, पिंक हो, ऑरेंज हो, आप कर सकते हैं इसको, कोई सा भी कलर आप दे सकते हैं। फूड कलर हल्की सी डालनी है, पिंच, एक वन पिंच डालनी है, ताकि वो थोड़ा सा ना कलर में थोड़ा सा फर्क आए। और इसमें मैं डाल रही हूँ, इसमें मैं ना इलायची पाउडर डाल रही हूँ हाफ टी स्पून। और इसको अच्छी तरह हम चलाएँगे, अभी निकालेंगे क्योंकि ये पूरा ऐसे भी हो गई है ठीक। ज़्यादा हमें इसको भूनना नहीं है। ये देखिए पैन भी छोड़ दिया है। ये देखिए हमने निकाल दिया, इसको ज़्यादा भूनना नहीं है। अब इसको अच्छी तरह ठंडे होने के लिए अभी थोड़ा, मतलब ज़्यादा ठंडे में मत कीजिएगा, इसको थोड़े से ठंडे होंगे, गर्म हल्का सा रहेगा उसी में ही आपको बनानी है, नहीं तो ये फिर ज़्यादा टाइट होने से बनेगा नहीं।
ये देखिए हमने जो वो वाला मिक्सचर बनाए थे ना पनीर का, वो ऐसे आप हाथ हथेली पे ऐसे लेना है आपको, घी थोड़ा लगा के। फिर हमें क्या करनी है, पहले इसे ऐसे कर दीजिए करके। ये मैं ना बिना मोल्ड की आपको दिखा रही हूँ। इसमें हल्की सी पिस्ता बादाम मैंने डाला है। आपको पसंद नहीं तो आप कीप स्किप कर सकते हैं। ये और एक है कि इलायची पाउडर उसके ऊपर स्प्रिंकलिंग कर दी हूँ। इसमें हमें ऐसे इसको फील करके फिर ऐसे बंद कर देनी है। फिर से हमें सर्कल की तरह ऐसे बनानी है मोल्ड को। बिना मोल्ड किए होना है ना तो ऐसे करके आप क्या करोगे, मोदक की शेप में ऐसे, जैसे मोदक बनती है उसी शेप में आपको देना है। जिसके घर में मोल्ड नहीं है वो तो ऐसे कर सकते हैं ना, ऐसे ऐसे फिंगर में दबाते हुए ऐसे करके। फिर आप क्या करेंगे, जो आपके घर में टूथपिक तो होंगे, टूथपिक लेके ऐसे दबाते हुए ऐसे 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 चारों तरफ से, ये देखिए। ऐसे करके आप रख सकते हैं, जैसे शेप चाहिए आपको। अब मैं ये मोल्ड में आपको दिखा रही हूँ। इसमें मैंने घी लगा दिया है ग्रीस करने के लिए। फिर इसको ऐसे करके मैं इसमें डालूँगी मिक्सचर। फिर हम इसे ना अच्छी तरह अंदर से दबाते हुए अच्छी तरह दबा देंगे। फिर बीच में सर्कल एक, ये देखिए इसमें गड्ढा की तरह बनाएंगे। इसमें थोड़ा सा मैं पिस्ता बादाम भर रही हूँ। इसमें हम थोड़ा सा इलायची पाउडर देंगे। फिर हमें इसके ऊपर हम इसे कवर कर देंगे। और ऐसे दबाते हुए जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो निकल जाता है, उसको निकाल देंगे। फिर हमें ये देखिए, सॉरी, अभी इसको हम डीमोल्ड करेंगे। ये देखिए,
ये देखिए, ये बनके हमारा हो गया ना, हमने डीमोल्ड करके रख दिया। मेरे पास ना पिस्ते की कुछ स्लाइड्स मैंने काट के रखा है, इसको ना हम सजाने के लिए काम करेंगे। देखिए ऐसे आप दबा के इसके अंदर ऐसे ही लगा दोगे, लुक इसकी अलग लगेगी। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना। ऐसे करके सारे हम अभी जितने भी बनेंगे हम बना के रख लेते हैं। ये देखिए हमारी पनीर से बनी संदेश मोदक बनके तैयार हो गए हैं और ये आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।